पूरा जो मटं का बजार है वह लग चुक है और ये बड़ा बा चुकता क्या बहुत है चुस्ता है तो क्या कहा जाता है चुसTा लाडा चुस्ता इस जगे पड़ा हैं इस जगे पर आज से दो साल पहले भी आये थे यहां मटं खाए थे सरसो का तेल मही प्याज को फ्राई करते हैं है तेल गरं होíamos चुका है अब इसमें डाला जा रहा है प्याज तो इदर देख सकते हैं कि प्याज को ब्राउन करके निकाल लिया गया है और अब जो है जा जा रहा है तेल में लहसन वहाँ कितना दिर मसाला को भूनियेगा अधा गांटा सब के लिए है आप लोग यही खाते हैं मतन नहीं खाते हैं मतन रात में चलता है रोज डेली रोज के रात का मतन फिक्स है शुस्ता होगी है जगिए एक लोट में बनेगा चार किलो गारा बज मतन के साथ और फिर कुकर में शिफ्ट कर दते हैं अभी और कितना समय लगेगा 10-15 मिल लगने वाला है यह हो गया चाप ओला इससा जल्दी पग जाता है जल्दी पग जाता है जल्दी पग जाता है तो अगर आप मेंसे किसी को भी सॉफ्ट मतन खाना अगर आप मानलीजे गरिभ kitchen ऊस्ट घर घान जोंने करो चाहए ऑजिए वाल है मतन गया एक सथ मसाले में कि और वाकी है बाकी का मunya जो है वो डलना बाकी है ऑअभी सही पीं प्रवाइब तोड़ देना है और लोग इजा रहे हैं लोग इजा रहे हैं चालीस किलो प्याज यह आ चुका है दूसरा हंडी प्याज का यह सब मिला के चालीस किलो लगबग प्याज है जो हिस्सा था जो सौफ्ट वाला पोर्शन था अब उसे डाला जा रहा है घंटा समे दिया गया है पिछला रान को पकाने में थोड़ा और इंतजार करना है इसके बाद जाके मटन जो है वह होगा तयार अभी लगबग आदे से एगंटे का इंतयार जो है वह बाकी है उसके बाद मटन पूरी तरह से तयार होगा फाइनली रेडी हो चुका है मतलब यहां वाल इतने इंतजार के बाद मटन जो हो गया तयार अब इस हांडी को हटाना है और रख देंगे लगबग 40 मिनट के लिए और उसके बाद फिर मटन का जो है वह मुह दिखाई होगा मतलब 40 मिनट तक इसको इसी तरीके से डख के रखना है यह देगे ते पहले जो है ट्राइ करत है और हम लोग स्टार्टिंग में आते हैं कहीं भी शूट करने यह पाइदा है कि तुरंट मटन बनता है तुरंट बेस पार्ट हो मिल जाता है साथ में कॉम्प्लिमेंटरी चर्भी हो गया इंटस्टाइन हो गया सब कुछ दिया गया है कि कब से पहले रोटी के साथ एक ब बनाने के बाद दुबारा वहां जाए खाने के लिए बट यह ऐसा ज़रा है यहां वीडियो बनाने के बाद बहुत बड़ा है खाने हम पैक करा के घड़ ले गया हूं